हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं देखिए आपके लिए इस सुंदर से बॉर्डर डिज़ाइन की वीडियो लेके आई हूँ, जिसे आप लेडीज़ कार्डिगन, जैकेट, देखिए गर्ल्स टॉप वगैरह में बेबी के लिए अगर आप फ्रॉक बनाना चाहते हो तो उसमें भी इसे यूज़ कर सकते हैं। आप इसे देखिए ऑल प्रोजेक्ट में भी डाल सकते हैं और बॉर्डर के तौर पर भी इसे यूज़ कर सकते हैं। और देखने में देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है, बहुत सुंदर, बहुत प्यारा डिज़ाइन है, देखिए बहुत सुंदर। और इसे बनाने के लिए हमने क्या करना है, 20-20 के मल्टीपल से फंदे डालने हैं। आपने जितने भी नीडल में फंदे डाले हुए हैं ना, तो उसे 20-20 के मल्टीपल से आपने डालने हैं। जैसे आपने 120 फंदे लेने हैं तो ये टोटल हमारे 120 फंदे हो गए देखिए। और दो फंदे आपने फिर एक्स्ट्रा लेने हैं दोनों तरफ से एक एक फंदे के लिए। जैसे मैंने यहाँ पर 110 फंदे डाले हुए हैं सिलाई पर, तो पाँच पाँच फंदे देखिए दोनों तरफ मैंने उल्टे डाले हैं। और ये एक दो तीन चार पाँच बार मेरा पैटर्न डला है ये वाला, बीस चालीस साठ अस्सी सौ। और जो दस फंदे बचे थे उसमें से पाँच फंदे यहाँ पर और पाँच फंदे मैंने यहाँ पर ले लिए ऐसे। तो सिलाई में यहाँ पर मैंने फंदे ले लिए हैं, फोर्टी फोर फंदे डाले हैं मैंने नीडल पर। फोर्टी फोर फंदे डालने के बाद अब सीधी तरफ से देखिए फंदे डाले हमने। फंदे डालने के बाद फंदे थोड़े से हमने लूज डाल लेने हैं, क्योंकि ये फर्स्ट रो से ही हमारा डिज़ाइन डलेगा। तो पहले मैंने दो फंदे एक्स्ट्रा डाले हैं, तो उन दो फंदों को उल्टा बना लेंगे। बीस दूना चालीस और दो दो फंदे दोनों तरफ उल्टे आएंगे हमारे। देखिए ये दो उल्टे हो गए, फिर धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, ये एक फंदा हम सीधा बना लेंगे ऐसे, ठीक है। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है। ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे। इस एक फंदे के हमने यहाँ पर छः फंदे बनाने हैं। एक फंदा बनाया, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इसी फंदे को हम उल्टा बना लेंगे। ये दो हो गया, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इसे सीधा बना लेंगे। तीन, धागा अपनी तरफ किया, इसे उल्टा बनाया। चार, धागा दूसरी तरफ किया, इसे सीधा बनाया। पाँच, धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को उल्टा बना लेंगे। छः, देखिए ऐसे एक फंदे से छः फंदे बना लिए। अब यहीं से हमने देखिए इसे टर्न कर लेना है, ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ पर छः का एक कर लेंगे ऐसे।
ठीक है, ये दो फंदे उल्टे हमारे इधर हैं। तो इन छह फंदों को हमने सिलाई पे लिया और यहाँ पर छः का एक कर देंगे ऐसे। छः का एक करने के बाद इसे वापस देखिए ऐसे सिलाई में ले लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब यहीं से वर्क को टर्न करेंगे। देखिए ऐसे जो हमने ये एक बबल बनाया है इसे हमने पांच बार ऐसे ही बनाना है। देखिए बीच में दो फंदे उल्टे बनाते हुए, देखिए ये एक और ये दो, दो फंदे उल्टे बनाए। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब इस फिर से इसे एक फंदे के हमने छह फंदे बनाने हैं। ये एक धागा अपनी तरफ किया, उल्टा बना लेंगे दो, फिर से सीधा बनाया तीन, धागा अपनी तरफ करते हुए उल्टा बनाया चार, धागा दूसरी तरफ किया, सीधा बनाया पाँच, धागा अपनी तरफ किया, उल्टा बनाया छः, ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इसे एक फंदे के छः फंदे बना देंगे। दे दो उल्टे इधर रखेंगे। इस बात का ध्यान रखेंगे, छः एक के जब छः फंदे करेंगे ना, छः का एक करेंगे तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि दो फंदे जो हमने उल्टे बनाए हैं ना वो साथ में नहीं आने चाहिए इसके। यहाँ पर एक बार ऐसे देख लें, देखिए ये दो फंदे उल्टे हैं, ये बबल वाला फंदा हो गया हमारा। उसके बाद दो फंदे उल्टे, उल्टे के बाद इस फंदे को भी साथ में ले लेंगे। ऐसा करने से देखिए ना तो हमारे फंदे बढ़ेंगे ना घटेंगे। अब फिर से छः का एक कर देंगे ऐसे। फिर धागे को, इस फंदे को ऐसे वापस लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, यहीं से वर्क को फिर से टर्न करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे ऐसे, एक और ये दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब फिर से हमने वही अपना एक से ये छः फंदे बनाने हैं। एक बार सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक बार उल्टा, दो हो गए, तीन हो गए, चार, पाँच और ये छः। बबल बनाने का वही तरीका होगा हर बार हमारा। एक से छः फंदे बनाएंगे, एक बार सीधा बना देंगे, एक बार उल्टा, ऐसे करते हुए छः बार एक ही फंदे को हमने बना लेना है।
जैसे तीन बार हो गया ना, हमने पांच बबल ऐसे ही बना लेने हैं। बीच में देखिए ये एक, ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, फिर इस फंदे से हमने छः फंदे बनाने हैं। दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ऐसे। अब फिर से छः का एक कर देंगे। अब इस फंदे को वापस लेंगे, यहीं से धागा दूसरी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे। देखिए ये एक, दो, तीन, चार हो गए हमारे। ऐसे ही एक बबल हमने और बना लेना है, दो फंदे उल्टे बनाते हुए ऐसे, धागा दूसरी तरफ। ये एक बबल मैं बना लेती हूँ। देखिए ये पांच बबल हो गए हमारे ऐसे, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच बबल बनाने के बाद यहाँ पर अब हमने दो फंदे पहले तो उल्टे बना लेने हैं। दो फंदे ये उल्टे बने हैं हमारे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। देखिए ऐसे इस पैटर्न को बनाने के बाद आपने तीन फंदे यहाँ पर सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाने के बाद दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, ये एक, ये दो, ठीक है। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस एक फंदे के छह फंदे बना लेंगे बबल वाले, ऐसे दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर धागा दूसरी आ, सॉरी वर्क को टर्न करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए छः फंदों का एक फंदा बना देंगे। और मैं ऐसे चेक ज़रूर कर लेती हूँ कि ना हमारे फंदे कम हों ना ज़्यादा हों। अगर एक फंदा छूट गया फिर अगली सिलाई में देखिए हमें पंगा पड़ जाएगा, हमारा फंदा बढ़ जाएगा। जब अगर एक फंदा कम हो गया फिर मुश्किल आ जाएगी, फंदा कम हो गया। तो एक बार चेक कर लें, यही बेटर ऑप्शन है हमारा, है ना। तो ये बबल बन गया हमारा। फिर दो फंदे हम उल्टे कर लेंगे ऐसे। अब धागा दूसरी तरफ करते हुए फिर से इस एक फंदे के छः फंदे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदे के छः फंदे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदे के छः फंदे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए पहले देखिए हम पांच बबल ये बना लेते हैं, बीच में दो दो फंदे उल्टे करते हुए। देखिए ये एक दो तीन चार पाँच, पांच बबल हमने बना लिए हैं, बीच में दो दो फंदे उल्टे करते हुए, ठीक है। अब लास्ट में देखिए ये बबल बनाया, बबल बनाने के बाद हमने दो फंदे ये उल्टे बनाए ऐसे, एक ये दो, दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब आपने क्या करना है, धागा दूसरी तरफ करते हुए तीन फंदे सीधे बना देने हैं। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से देखिए जैसे हमने यहाँ पर बनाया था तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, फिर ये पांच वाला दो दो फंदे बीच में उल्टे रखते हुए बबल वाला पैटर्न, फिर से दो फंदे उल्टे जैसे हमने यहाँ पर किए हैं, दो फंदे उल्टे। अब लास्ट में हमारा एक फंदा सीधा, अब धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, ठीक है। अब उल्टी तरफ से देखिए ये पूरी रो हम उल्टी ही करेंगे ऐसे, उल्टी तरफ से कोई भी हमारा डिज़ाइन नहीं डलेगा, ये पूरी रो हमने ऐसे उल्टी उल्टी बनाते जाना है। उल्टी तरफ से पूरी रो बनाने के बाद फिर सीधी तरफ से आ गए। अब सीधी तरफ से हमने क्या करना है, ये पहले गैप के दो फंदे जो हमने बनाए हैं ना, इसे उल्टा बना लेंगे ऐसे, उल्टे बनाए। अब हमने क्या किया, इस फंदे पर जाली डाल दी है, इस सीधे फंदे पर। तो धागा अपनी तरफ ही रखते हुए इस फंदे को हम सीधा बना देंगे। देखिए यहाँ पर जो ये बल आ गया, इससे हमारी जाली डल जाएगी ऐसे। अब धागा अपनी तरफ दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक दो, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ करते हुए देखिए ये बीच वाला फंदा बबल है ना हमारा, यहाँ पर हमने तीन का एक करना है। देखिए हर बार हमारा यहीं पर तीन का एक होगा। तो ये एक उल्टा फंदा, ये बबल वाला फंदा, इन दोनों को ऐसे थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालते हुए ऐसे निकाल लेंगे इन्हें। अब ये एक फंदा उल्टा इधर वाला है, तीसरा फंदा हमारा, उसे हमने सीधा बनाया। अब इन दोनों को ऐसे उठाएंगे, इसके ऊपर से गिरा देंगे ऐसे, जैसे हम देखिए वी गला बनाते हैं ना, सेम वैसे ही। अब धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा तो हम उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करते हुए जैसे फंदे दिखाई दे रहे हैं अब वैसे ही बनाते जाएंगे। दो फंदे उल्टे, फिर से एक फंदा सीधा और ये दो फंदे उल्टे ऐसे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये तीन फंदे हमने बीच में जो सीधे बनाए हुए हैं ना, अब यहाँ पर फर्स्ट फंदे को पहले सीधा बना देंगे। अब इस बीच वाले फंदे के दोनों तरफ जाली डालेंगे तो धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को सीधा बना देंगे। ये यहाँ पर एक जाली, धागा फिर से अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को सीधा बना देंगे, ये दूसरी जाली ऐसे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना देंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर एक फंदा हमारा उल्टा। अब यहाँ पर हमने तीन का एक करना है तो आगे से देखिए सिलाई डालेंगे इन दो फंदों में, तो इन्हें ऐसे उतार लेंगे। अब इसे एक फंदे को सीधा बनाएंगे, इन दोनों फंदों को उतारे हुए फंदों को उठाएंगे, इसके ऊपर से गिरा देंगे ऐसे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे। अब धागा दूसरी तरफ ये एक फंदा सीधा है, इसे सीधा बनाएंगे। यहाँ पर हमने जाली डालनी है तो धागे को देखिए ऐसे उल्टे की तरफ से घुमाएंगे, लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बना देंगे ऐसे। अब ये पूरी रो हम उल्टी बनाएंगे ऐसे। इस पैटर्न की जितनी भी उल्टी तरफ से सिलाइयाँ पड़ेंगी ना, ये सारी उल्टी, इस जाली वाले फंदे को भी ऐसे उल्टा ही बनाएंगे।
अब सीधी तरफ से देखिए ये हमारी फिफ्थ रो है, तो पहले दो फंदों को तो मैं उल्टा ही बना दूंगी ऐसे। अब धागा हम दूसरी तरफ करेंगे, ये जाली से एक बड़ा हुआ फंदा है जिसे सीधा बना देंगे। अब धागा देखिए अपनी तरफ करेंगे क्योंकि यहाँ पर फिर से हमने जाली डालनी है और इस सीधे फंदे को सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदे हम उल्टे करेंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा हम सीधा बना देंगे ऐसे। धागा अपनी तरफ, फिर से ये एक और ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा ऐसे। अब यहाँ पर फिर से हमने देखिए ये बीच वाला हमारा बबल है, यहाँ पर तीन का एक करेंगे तो आगे से सिलाई डालेंगे दो फंदों में, इन्हें निकाल देंगे। अब इसे एक फंदे को सीधा बनाएंगे, इन दोनों को उठाया, इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे ऐसे। ये एक फंदा हम सीधा ही बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ करते हुए फिर से दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर हमने जाली डालनी है और ये तीन फंदे हमारे सीधे आएंगे। ये दो जाली से बड़े हुए फंदे हैं हमारे, तो ये तीनों फंदों को एक, दो, तीन फंदों को सीधा बनाया। फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे तो धागा अपनी तरफ करते हुए इस सीधे फंदे को सीधा बना देंगे। यहाँ पर हमारी जाली डल गई। दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, फिर से दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर फिर से अपना वही तीन का एक करना है, तो आगे से सिलाई डाली, दो फंदों में निकाला, इस एक फंदे को सीधा बना दिया। अब इसे उठाया, ऊपर से गिरा देंगे ऐसे। ये एक फंदा हमारा सीधा, दो उल्टे, फिर से एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ किया, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ किया, ये एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और इस जाली वाले फंदे को सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे और उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी। अब सीधी तरफ से देखिए ये हमारी सेवन्थ रो है, तो पहले दो फंदों को उल्टा बना देंगे। अब धागा दूसरी तरफ करते हुए ये जाली से बड़े हुए दो फंदे हमारे सीधे आएंगे। हर बार देखिए जाली से ऐसे फंदे बढ़ते जाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को सीधा बनाएंगे, यहाँ पर जाली डाल दी, धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे हमारे उल्टे हैं, इसे उल्टा बना लेंगे। ये एक फंदा हमारा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, अब यहाँ पर हमारा बबल डलेगा, और सॉरी ये तीन का एक होगा, तो आगे से दो फंदों में सिलाई डालेंगे, दो को निकाल लेंगे, इसे सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर किया तीन का एक ऐसे, ये बीच में हमारी ऐसे देखिए चैन डलती जाएगी, ठीक है। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे हमारे ये उल्टे आएंगे। अब धागा दूसरी तरफ, एक फंदा हमारा सीधा, दो उल्टे, एक और ये दो, फिर एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करते ही यहाँ पर जाली डालेंगे, ये पांच फंदे हम सीधे बना देंगे, एक, दो, तीन, चार और ये एक पाँच। अब यहाँ पर फिर से हमने जाली डालनी है, धागा अपनी तरफ इस फंदे को सीधा बनाएंगे, ठीक है। फिर से जाली डल गई, अब ये नौ फंदे हो गए हमारे। अब दो फंदे उल्टे, इसी पैटर्न को दोबारा से रिपीट करते हुए एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ। अब यहाँ पर देखिए इन तीन फंदों को हमने तीन का एक करना है, तो आगे से पहले दो फंदों को ऐसे उतारा, इसे सीधा बना दिया। अब इन दोनों फंदों को ऊपर से गिरा देंगे। ये बीच वाला फंदा देखिए यहाँ पर ऊपर आ जाता है फिर ऐसे करने से। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक सीधा, दो उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर फिर से हमने जाली डालनी है, तो धागा अपनी तरफ करते हुए ये जाली से दो बड़े हुए फंदे सीधे बनाए, यहाँ पर जाली डल गई। ये लास्ट में दो फंदे उल्टे और उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी बना लेंगे। और बीच में देखिए तीन तीन फंदे यहाँ पर सीधे बनाए थे, वहीं पर हमारा ये वाला पैटर्न डलेगा, ठीक है। कई कह देते हैं कि मैम ये पूरे फंदों पर डिज़ाइन बनाकर दिखाएं, तो वीडियो बहुत सच में बहुत लंबी हो जाएगी। ये दो पैटर्न बनाने में ही आप देखिएगा वीडियो कितनी लंबी हो जाएगी। अब सीधी तरफ से ये हमारी नाइन्थ रो है, तो पहले दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक और ये दो। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे ऐसे। अब यहाँ पर एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को पहले सीधा बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक फंदा हमारा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा। यहाँ पर देखिए फिर से हमने तीन का एक करना है, तो धागा दूसरी तरफ करते हुए इन दो फंदों को उतारेंगे, एक फंदा ये सीधा बना लेंगे। अब इन दोनों फंदों को उठाएंगे, इसके ऊपर से गिरा देंगे ऐसे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करते हुए ये एक फंदा सीधा धागा। अब धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे और सात फंदे हम सीधे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को सीधा बना देंगे। एक बार फिर से हमारी यहाँ पर जाली डल गई। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक फंदा हमारा ये सीधा आएगा और एक फंदा हमारा ये उल्टा आएगा। फिर से हमने यहाँ पर अपना तीन का एक करना है। आगे से सिलाई डालते हुए देखिए इन दो फंदों को उतार देंगे, इस फंदे को सीधा बनाएंगे, इन्हें उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे ऐसे। अब यहाँ पर धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा उल्टा, एक सीधा, दो उल्टे, एक सीधा। अब धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे और ये जाली से बड़े हुए हमारे तीन फंदे हैं जिन्हें सीधा बना लिया। दो फंदे लास्ट में हमारे उल्टे आएंगे और उल्टी तरफ से हमारा पूरा पैटर्न, पूरी सिलाई उल्टी बना लेंगे। सीधी तरफ से देखिए दो फंदे पहले उल्टे, अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे। चार फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को सीधा बना देंगे। यहाँ पर जाली डल गई, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे और ये एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर फिर से हमने तीन का एक करना है, तो आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो फंदों में उतारा, इस फंदे को हम सीधा बना देंगे ऐसे। अब इन दोनों फंदों को उठाया, इसके ऊपर से गिरा दिया, ये हो गया तीन का एक। देखिए बीच वाले बबल पर तीन का एक होगा। मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि यहाँ पर हमने तीन का एक करना है। ये हमारा एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे और ये जाली से बड़े हुए हमारे फंदे हैं जिन्हें हम सीधा बना लेंगे। ये हमारे इस बार नौ फंदे हो गए सीधे, ऐसे सीधे बनाए। अब धागा अपनी तरफ किया, फिर से हमने इस फंदे को देखिए सीधा बनाया और यहाँ पर हमारी जाली डल गई। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे, एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर फिर से तीन का एक करना है, तो आगे से सिलाई डालेंगे, दो फंदों में निकाला, इस फंदे को सीधा बनाया। अब इन दोनों को उठाएंगे, इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, एक फंदा फिर से हम सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये दो फंदे हमारे उल्टे, एक सीधा। धागा अपनी तरफ किया, फिर से ये जाली डालेंगे और जाली से बढ़े हुए फंदों को सीधा बना लेंगे और लास्ट के हमारे दो फंदे ये उल्टे और उल्टी तरफ से पूरी सिलाई उल्टी। अब सीधी तरफ से ये हमारी तेरहवीं सिलाई है, ठीक है। तो दो फंदे पहले उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। ये जाली से बड़े हुए हमारे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे सीधे ये। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ पर हम जाली डालेंगे और इस फंदे को सीधा बना देंगे ऐसे। धागा अपनी तरफ करते हुए ये दो फंदे हमारे उल्टे आएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमने तीन का एक करना है तो आगे से सिलाई डाली, इस दो फंदों को उतार दिया, इस एक फंदे को सीधा बना लिया। अब इन दोनों को उतारे हुए फंदों को इसके ऊपर से गिरा दिया। यहाँ पर तीन का एक हो गया। धागा अपनी तरफ करते हुए ये दो फंदे हमारे उल्टे आएंगे, एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जाली से बड़े हुए फंदे जिन्हें सीधा बना लेंगे और यहाँ पर धागा अपनी तरफ करते हुए ये सीधा फंदा बनाया तो जाली डल गई, ठीक है। अब सीधे फंदे बना लेंगे ये सारे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से इस फंदे को सीधा बनाएंगे, यहाँ पर जाली डाल दी। धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, यहाँ पर तीन का एक करेंगे, दो फंदों में आगे से सिलाई डालकर ऐसे निकाला, इस फंदे को सीधा बना दिया, इन दोनों को उठाया ऊपर से गिरा दिया, ये तीन का एक हो गया। फिर दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, फिर से धागा अपनी तरफ करते हुए ये पांच फंदे हमारे सीधे, तीन, चार और ये पांच। लास्ट के दो फंदे उल्टे बनाने के बाद उल्टी तरफ से चौदहवीं सिलाई हमारी पूरी उल्टी जाएगी। अब सीधी तरफ से देखिए ये हमारी पंद्रहवीं सिलाई है, फिफ्टीन रो। तो पहले दो फंदों को, ये गैप के दो फंदे हैं हमारे, जिन्हें एक्स्ट्रा फंदों को उल्टा बनाएंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, जाली से बड़े हुए छः फंदे हमारे सीधे आएंगे ऐसे। जैसे बीच में हमारे फंदे कम होते जा रहे हैं, देखिए जाली से हमारे फंदे बढ़ते जा रहे हैं। तो ये जितने फंदे हमने सिलाई में डाले हैं ना उतने ही फंदे रहेंगे। धागा अपनी तरफ किया, इस फंदे को सीधा बनाया, यहाँ पर हमारी जाली डल गई। अब धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा हमारा उल्टा, धागा दूसरी तरफ करेंगे, यहाँ पर फिर से तीन का एक करना है तो आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो फंदों में निकाला, इस फंदे को सीधा बना देंगे। अब इन दोनों को उठाया, ऊपर से गिरा देंगे ऐसे, तीन का एक हो गया। ये एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे और जाली से बड़े हुए हमारे ये फंदे हैं दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और ये तेरह फंदे जिन्हें सीधा बना दिया। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को सीधा बनाएंगे। यहाँ पर हमारी जाली डल गई। अब धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा उल्टा बना लेंगे और यहाँ पर दो फंदे आगे से सिलाई डालते हुए उतार लेंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे, इन दोनों को उठाकर ऊपर से गिरा देंगे ऐसे, ठीक है। अब एक फंदा ये उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे और ये जाली से बड़े हुए फंदों को बस सीधा बना लेंगे और लास्ट में दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। उल्टी तरफ से पूरी रो हमारी उल्टी आएगी। अब सीधी तरफ से देखिए, दो फंदे पहले उल्टे बनाएंगे ऐसे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये जाली से बड़े हुए हमारे फंदे हैं जिन्हें सीधा बना लेंगे। देखिए ये तीन, चार, पाँच, छः और ये एक सात। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे, इसे एक फंदे को सीधा बना देंगे। अब यहाँ पर हमारा तीन का एक होगा तो दो फंदों में देखिए ऐसे उतारा सिलाई डालते हुए, इस एक फंदे को पहले सीधा बना दिया। अब इन दोनों को उठाया, इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। ये तीन का एक हो गया। अब ये एक फंदा हमारा सीधा ऐसे। अब धा-, धागा अपनी तरफ करते हुए इन फंदों को सीधा बनाएंगे। यहाँ पर हमारी जाली डल गई और ये जाली से सारे फंदे हमारे जो बढ़ गए हैं इन्हें हम सीधा ही बना देंगे ऐसे। और ये हमारी सतारवीं रो है, ठीक है। ये हो गए सीधे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे, इसे एक फंदे को सीधा बना लेंगे। आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो फंदों में उतारा, इसे सीधा बना दिया। अब इन दो फंदों को उठाकर ऊपर से गिरा देंगे ऐसे। ये एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ पर हम जाली डालेंगे और ये जाली से बड़े हुए हमारे फंदे हैं जिन्हें हम सीधा ही बना देंगे ऐसे। लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे और उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी। अब देखिए ये हमारे पैटर्न की ना लास्ट रो है सीधी तरफ से, तो पहले दो फंदों को हम उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये जाली से हमारे फंदे जो बढ़ गए हैं ना, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली भी डालनी है और ये तीन फंदों को एक भी करना है। तो आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो फंदों में उतारा, इस फंदे को सीधा बना दिया। अब इन दोनों को उठाया ऐसे और इसके ऊपर से गिरा देंगे। धागा अपनी तरफ करते हुए फिर से हम जाली डालेंगे और ये जाली से देखिए जो फंदे बड़े हैं इन्हें सीधा बना लेंगे। ऐसे सभी फंदों को सीधा बना दिया। अब धागा अपनी तरफ किया। अब फिर से हमने यहाँ पर जाली डालनी है और ये तीन का एक करना है ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए आगे से सिलाई डालेंगे, दो फंदों में उतारा। अब इस फंदे को सीधा बनाएंगे तो देखिए धागा अपनी तरफ हमने किया हुआ है तो यहाँ पर सिलाई पर देखिए ये बल आ गया हमारा ऐसे। अब इन दो फंदों को उठाया, ऊपर से गिरा दिया। यहाँ पर तीन का एक भी हो गया और हमारी जाली भी डल गई। अब फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये जाली से बड़े हुए फंदे सीधे बना लेंगे। और इसके बाद सीधे फंदे बनाने के बाद दो फंदे उल्टे और उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी, और यहीं पर हमारा पैटर्न बनकर कंप्लीट होता है ऐसे। इसके बाद देखिए चाहे तो आप इसके ऊपर कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हो तो इसे बॉर्डर के तौर पर यूज़ कर सकते हो, या फिर आप इसे देखिए पैटर्न को दो बार, तीन बार, चार बार आगे रिपीट करने के बाद कोई और पैटर्न डाल सकते हो। ये आपकी मर्जी है। चाहे आप इसे फुल कार्डिगन जैकेट में भी डाल सकते हो तो भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो अगर ये वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, बताने का ढंग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.